Welcome to Maharashtra Engineering Academy. आज के लेक्चर में हम लोग स्टडी करेंगे simple stress and strain में problem based on stress and strain in composite member connected rigidly together in parallel. एकदम सिंपल है। यहाँ पे आपके जो मेंबर कनेक्ट होंगे, मतलब जो कंपोजिट मेंबर होंगे वो कनेक्टेड कैसे होंगे, पैरेलली कनेक्ट होंगे। तो इसी के बेस के ऊपर आपका एक न्यूमेरिकल आएगा फोर टू सिक्स मार्क्स के लिए, और एक थ्योरी क्वेश्चन एग्जाम में आ सकता है what is modular ratio. Modular ratio मतलब क्या, इसी के बेस के ऊपर थ्योरी क्वेश्चन आ, आ सकता है, नहीं तो एक न्यूमेरिकल आएगा एग्जाम में फोर टू सिक्स मार्क्स के लिए। सिंपली आपको फॉर्मूले यूज़ करना है, जो अपने बेसिक फार्मूला है, what is stress, what is strain, modulus of elasticity, उसी के बेस के ऊपर है न्यूमेरिकल है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको मालूम होना चाहिए कंपोजिट मेंबर मतलब क्या, what is the composite member. एकदम सिंपल है, if two or more member of different material, ध्यान से सुनिए, if two or more member of different material connected together and carrying a load, if two or more member of different material connected together and carrying a load, this combination is called as the composite member. तो यहाँ पे देखिए सिंपली आपको समझाता हूँ, if two or more members, मतलब मैं अज्यूम करता हूँ यहाँ पे आपका मेंबर नंबर वन है, ये मेंबर नंबर टू है। देखिए आपका एक फिगर यहाँ पे दिख रहा है। If two or more member, तो यहाँ पे कितने मेंबर है, टू मेंबर्स है, दोनों के मटेरियल डिफरेंट है, दोनों के मटेरियल डिफरेंट है, उन्होंने क्या किया, एक लोड को कैरी किया है, तो इसे हम लोग क्या बोलते हैं, कंपोजिट मेंबर। और हमारा दूसरा कंडीशन क्या है, कनेक्टेड टुगेदर इन पैरेलल। तो देखिए लो दो आपका जो मेंबर है, मेंबर वन और मेंबर टू कैसे कनेक्ट है, पैरेलली कनेक्ट है। तो आपका कंसेप्ट है। तो यहाँ पे एकदम सिंपल है। यहाँ पे आपका पी वन मतलब क्या, load share by bar one, ये आपका बार है, बार नहीं तो rod. P one is the load share by bar one, P two load share by bar two, यहाँ पे load share by bar two, bar नहीं तो रॉड। देन पी मतलब क्या, total load on the composite member. देखिए P one and P two ने क्या किया है, ये लोड को कैरी किया है। यहाँ पे तो फिक्स है, यहाँ पे तो फिक्स है। P one and P two ने क्या किया है, लोड को कैरी किया है। तो P is equal to total load on the composite bar. तो यहाँ पे हम लोग एज्यूम करेंगे P is equal to, मतलब ये P is equal to P one plus P two, मतलब ये दोनों का जितना लोड है, P one plus P two का जितना लोड है उतना ही लोड कितना आपका ए वाले P का है। तो P is equal to P one plus P two. तो यहाँ पे देखिए आपका फॉर्मूला है स्ट्रेस का, स्ट्रेस का आपका फॉर्मूला क्या है, stress is equal to force upon area. देखिए स्ट्रेस का आपका फॉर्मूला क्या है, फोर्स अपॉन एरिया। तो फोर्स मतलब क्या, Sigma into area, stress into area. तो पी आपका क्या होगा? स्ट्रेस इनटू एरिया। तो यहाँ पे देखिए पी मतलब क्या? स्ट्रेस इनटू एरिया। तो पहले बार के लिए, पहले रॉड के लिए क्या होगा? Sigma one A one, similar plus sign. P two मतलब क्या? वही stress is equal to force upon area. तो यहाँ पे क्या आएगा? P two, sigma two into A two, sigma two A two into. तो आपका total load on the composite bar कितना आ रहा है? P is equal to sigma one A one plus sigma two A two. ये आपका हो गया। ये दोनों फॉर्मूले आपको यूज करने हैं। P is equal to load carried by bar one, load carried by bar two, P is equal to P one plus P two. उसे आगे और इलेबोरेट करेंगे तो क्या होगा? Sigma one A one plus sigma two A two. ये फॉर्मूला आपको ध्यान में रखना है। देन यहाँ पे ध्यान से देखिए, यहाँ पे आपका मेंबर फिक्स है, तो यहाँ पे जो रॉड वन है, यहाँ पे रॉड टू है, मतलब bar one and bar two, इसके ऊपर ये लोड, जो टोटल लोड है उसको प्लेस किया है। तो ये कौन सा एक्शन हो रहा है यहाँ पे? यहाँ पे आपका जो लोड है वो डाउनवर्ड आ रहा है। देखिए यहाँ पे आपका जो लोड है वो डाउनवर्ड आ रहा है यहाँ पे, मतलब यहाँ पे क्या हो रहा है आपका कॉम्प्रेसिव फोर्स आ रहा है। कौन सा फोर्स आ रहा है? कॉम्प्रेसिव फोर्स आ रहा है। तो यहाँ पे आपका लेंथ क्या होगा? डिक्रीज होगा, और ये फिक्स है तो यहाँ पे क्या होगा आपका प्रेस करने के बाद क्या होगा? लेंथ डिक्रीज होगा। तो दोनों का लेंथ सेम है, रॉड वन और रॉड टू दोनों का लेंथ क्या है? सेम है। तो यहाँ पे उसका इलोंगेशन भी सेम होगा, मतलब डिक्रीज इन लेंथ भी सेम होगा, क्योंकि कॉम्प्रेसिव फोर्स है, मतलब डिक्रीज इन लेंथ क्या होगा आपका? सेम होगा। तो डिक्रीज इन लेंथ मतलब इसका भी डिक्रीज इन लेंथ सेम होगा, इसका भी डिक्रीज इन लेंथ सेम होगा लोड कॉम्प्रेस होने के बाद। तो देखिए strain in bar one, strain in bar one and strain in bar two दोनों का सेम होगा। तो आपका देखिए इलास्टिसिटी का फॉर्मूला क्या है? Elasticity, elasticity is equal to stress upon strain. देखिए इलास्टिसिटी का आपका फॉर्मूला क्या है? Elasticity is equal to stress upon strain. Simple concept है, E is equal, capital E is equal to stress upon strain. तो सिंपली मैं क्या करता हूँ, स्मॉल ई को यहाँ पे शिफ्ट करता हूँ, strain सिग्मा अपॉन ई। देखिए यहाँ ऐसा आपका फॉर्मूला बन रहा है, small E is equal to sigma upon capital E. तो strain इन बार वन क्या होगा? Sigma upon E. Strain in bar two क्या होगा? सिग्मा अपॉन ई। सिर्फ बार वन के लिए ई वन, बार टू के लिए ई टू। तो यहाँ पे sigma one E one, sigma two E two. सिर्फ नोटिफिकेशन किया है, वन है तो वन, टू है तो टू। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो डिक्रीज इन लेंथ होगा दोनों का सेम होगा। तो यहाँ पे आज हम क्या करेंगे, strain in bar one is equal to strain in bar two are equal. तो यहाँ पे इसे इक्वल एज्यूम किया, यहाँ पे इसे क्या किया, इक्वल एज्यूम किया। तो strain in bar one is equal to strain in bar two. तो strain इन बार वन का फॉर्मूला क्या है, sigma one upon capital E one, sigma one upon capital E one, sigma यहाँ पे ई टू का फॉर्मूला क्या है, स्मॉल ई टू का sigma two upon capital E two. तो वैल्यू वैल्यू यहाँ पे पुटअप किया।
देखिए सिंपली क्या किया यहाँ पे, यहाँ पे E1 को दिस साइड शिफ्ट किया, तो sigma one is equal to E one को मैंने यहाँ पे शिफ्ट किया तो क्या होगा, E one upon E two into sigma two, sigma two आपका वैसे का वैसा, तो ई वन को यहाँ पे शिफ्ट किया, E one upon E two into sigma two. तो E one upon E two में आपका क्या होता है, मॉड्यूलर रेशियो। यहाँ पे लिखा sigma one is equal to M into sigma two, M मतलब क्या, मॉड्यूलर रेशियो, मॉड्यूलर रेशियो। तो E one upon E two, E one upon E two मतलब क्या, modulus of elasticity of material one to the modulus of elasticity of material two. तो ratio of modulus of elasticity of material one to the modulus of elasticity of material two is called as the modular ratio. Simply आपको क्या लिखना है, what is the modular ratio, it is the ratio of elasticity of material one to elasticity of material two. तो sigma one is equal to M into sigma two, तो यहाँ से रिप्लेस किया, इसके यहाँ पे क्या लिखा एम, एम मतलब क्या, modular ratio E one upon E two. तो यहाँ पे आपको ये फार्मूला यूज़ करना है न्यूमेरिकल सॉल्व करते टाइम। एक तो आपका ए वाला फार्मूला यूज़ करना है, पी वाला, P is equal to P one plus P two, then P is equal to sigma one A one plus sigma two A two. Then यहाँ पे, अ, modular ratio E one upon E two, then sigma one is equal to M into sigma two. तो यहाँ पे आपको ये चार फार्मूले यूज़ करने हैं और न्यूमेरिकल को सॉल्व करना है। तो यहाँ पे नोट डाउन कर लीजिए, देन हम, हम लोग आगे न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे। टाइप थ्री का हम लोग फर्स्ट न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे, लेकिन आगे जाने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, आपको अगर, अ, सॉम एंड मॉस का फुल्ली रिकॉर्डेड कोर्स चाहिए तो अपना जो एप्लीकेशन है Maharashtra eAcademy, उसे डाउनलोड कीजिए, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। तो वहाँ पे आप डायरेक्टली मुझसे कम्युनिकेट कर सकते हो, वहाँ पे चैट सेक्शन है, आप डायरेक्टली वहाँ पे मुझे मैसेज कर सकते हो। और वहाँ पे हम लोग कुछ लाइव सेशन भी लेते हैं आपके डाउट क्लियरिंग के लिए, तो लिंक अवेलेबल है डिस्क्रिप्शन में, आप एप्लीकेशन को ज़रूर डाउनलोड कीजिए। तो हम लोग यहाँ पे क्वेश्चन नंबर वन से स्टार्ट करेंगे, टाइप थ्री का क्वेश्चन नंबर वन। देखिए यहाँ पे उन्होंने क्या बोला है, two vertical rod are of steel and copper. देखिए यहाँ पे दो वर्टिकल रॉड है, स्टील एंड कॉपर। पहला वाला है स्टील, दूसरा वाला है कॉपर। स्टील के लिए एस, कॉपर के लिए C. Are rigidly fix at the top as shown in figure. देखिए वो टॉप को फिक्स किए गए हैं, steel and copper rod top पे फिक्स है। Calculate the load share by each rod. तो यहाँ पे हमें क्या करना है, जो हर एक रॉड ने कितना लोड शेयर किया है वो हमें कैलकुलेट करना है। तो यहाँ पे क्या दिया है, take E for steel and E for copper. E for steel कितना दिया है, two into ten raise to five newton per M M square. E for copper one into ten raise to five newton per M M square. तो सबसे पहले हम लोग गिवन डेटा लिख लेते हैं। गिवन हमें क्या दिया है, तो गिवन डेटा सबसे पहले लिखते हैं यहाँ पे गिवन।
गिवन डेटा एकदम सिंपल है। देखो यहाँ पर डायग्राम भी हमें दिया है, तो यहाँ पे स्टील एंड कॉपर दोनों का डायमीटर सेम है, तो डायमीटर कितना है 30। Diameter of steel is equal to diameter of copper कितना है 30 एम एम, दोनों का डायमीटर सेम है। देन यहाँ पे हमें क्या दिया है, इलास्टिसिटी फॉर स्टील, दोनों मटेरियल का इलास्टिसिटी डिफरेंट है। Elasticity for steel two into ten raise to five newton per M M square and E for copper one into ten raise to five newton per M M square. Then और हमें क्या दिया है, देखिए, अ, टोटल लोड कितना शेयर किया है। देखिए यहाँ पे मैंने फार्मूलाज भी लिखी है। Total load share P is equal to load share by bar 1, load share by bar 2, then sigma 1 is equal to M into sigma 2, formula में यूज करना है। तो यहाँ पे पी का वैल्यू कितना दिया है 6000 न्यूटन। तो total load share by total load कितना है 6000 न्यूटन, 6000 न्यूटन। तो टू फाइंड, तो हमें यहाँ पे फाइंड क्या करना है, calculate the load share by each rod, मतलब ईच रॉड ने कितना लोड यहाँ पे शेयर किया है, तो स्टील रॉड ने कितना किया है और कॉपर रॉड ने कितना किया है। Load share by steel rod and load share by copper rod, load share by steel rod and load share by copper rod. तो यहाँ पे हम लोग सोल्यूशन स्टार्ट करेंगे। सोल्यूशन एकदम सिंपल न्यूमेरिकल है। तो सबसे पहले हमें क्या फाइंड आउट करना है, यहाँ पे हमें एरिया चाहिए, और हमें यहाँ पे एरिया चाहिए क्योंकि यहाँ पे देखिए हम लोग एरिया यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं। तो for circular section, for circular section diameter of steel और डायमीटर ऑफ कॉपर दोनों सेम है, तो यहाँ पे area of steel is equal to area of copper दोनों same, pi by four into D square. Steel और कॉपर दोनों सेम है, तो यहाँ पे डी एस और डी सी कुछ भी लिख सकते हैं। तो यहाँ पे मैं सिर्फ डी लिख रहा हूँ, pi by four into diameter आपका कितना है थर्टी, थर्टी उसका स्क्वायर। तो area of steel is equal to area of copper, दोनों का सेम आएगा। तो shift pi by four into thirty square, आपका एरिया आ रहा है seven zero six point eight five, seven zero six point eight five M M square. ये हो गया आपका area, area of steel and area of copper.
Seven zero six point eight five copper. देखिए आपको हर एक आंसर को ब्रैकेट करना है, मतलब पेपर जो चेक करने वाला है इसको आपको इजीली दिखना चाहिए आंसर आया एरिया का। तो area of steel and area of copper कितना आया, seven zero six point eight five. कभी कभी यहाँ पे डायमीटर अलग भी हो सकता है, तो आपको उसका भी वैल्यू कैलकुलेट करना पड़ेगा। तो यहाँ पे सेम दिया था, तो देखिए हमें फार्मूला यूज करेंगे। तो हमारा कंडीशन क्या है, कंपोजिट मेंबर का कंडीशन है। तो यहाँ पे, तो अभी यहाँ पे इसे यहाँ पे लिख देता हूँ, दोनों का डायमीटर सेम ही है। तो यहाँ पे देखिए क्या बोला, सबसे पहले हम लोग composite member connected rigidly together in parallel. देखिए जो कंपोजिट मेंबर है पैरेलली कनेक्ट है, तो कॉन्सेप्ट क्या है हमारा, composite member connected together in parallel. तो यहाँ पे फॉर्मूला क्या है, P is equal to total load is equal to P one plus P two, मतलब load share by bar one plus load share by bar two. तो यहाँ पे हमें पी वन पी टू के बदले क्या है, load share by steel rod plus load share by copper rod. तो सिंपली क्या करना है, P one and P two के बदले क्या लिखना है, P S plus P C, मतलब steel rod and copper rod. P is equal to steel rod plus copper rod. तो यहाँ पे टोटल लोड पी क्या आएगा आपका, देखिए सिग्मा वन ए वन, तो यहाँ पे क्या आएगा, sigma S A S plus sigma C A C. सिर्फ नोटिफिकेशन यहाँ पे चेंज किया है। देन टोटल लोड कितना है आपका, पी का वैल्यू कितना है सिक्स थाउजेंड, आपका पी का वैल्यू है six thousand is equal to, तो sigma X sigma S unknown है इनटू एरिया ऑफ स्टील कितना है seven zero six point eight five, seven zero six point eight five plus sigma C भी अननोन है into seven zero six point eight five. Area of copper भी सेम है। तो यहाँ पे देखिए sigma for steel and sigma for copper दोनों अननोन है। तो यहाँ पे हमें आगे सॉल्व करना है, ठीक है, इसे ऐसे ही रख देता हूँ, ठीक है, इसे ब्रैकेट कर देता हूँ, ये आपका इक्वेशन बन रहा है, तो आगे उसे हम लोग सॉल्व करेंगे। देन देखिए हमारा नेक्स्ट फार्मूला क्या है, नेक्स्ट हमारा फार्मूला है, अ, sigma one is equal to M into sigma two, sigma one is equal to M into sigma two. तो sigma one is equal to M into sigma two. देखिए वन के बदले हमने क्या लिखा है, एस मतलब स्टील, और टू के बदले क्या लिखा है, कॉपर। तो sigma for steel is equal to modular ratio M into sigma for copper. सिर्फ मैंने यहाँ पे नोटिफिकेशन चेंज किया है, वन के जगह एस और टू के जगह सी। तो एम, एम मतलब क्या, मॉड्यूलर रेशियो। मॉड्यूलर रेशियो का फार्मूला क्या है, E one by E two, मतलब यहाँ पे क्या आएगा, elasticity for steel divide by elasticity for copper. तो M is equal to elasticity for steel कितना है, two into ten raise to five, elasticity for copper कितना है, one into ten raise to five. आपका एम का वैल्यू आ रहा है, तो एम इज इक्वल टू, देखिए एम का वैल्यू, तो यहाँ पे एम का वैल्यू आएगा two, ten raise to five, ten raise to five get cancel, तो आपका एम का वैल्यू कितना आएगा टू। आपका मॉड्यूलर रेशियो का वैल्यू कितना है टू, यहाँ पे आपका एम का वैल्यू आ रहा है टू। तो सिंपली यहाँ पे वैल्यू पुटअप करेंगे, sigma for steel is equal to M का वैल्यू कितना है two, two into sigma for copper, sigma for copper. तो ये हो गया आपका, यहाँ पे आपका इक्वेशन बन रहा है, यहाँ पे आपका इक्वेशन बन रहा है। तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, जो आपके वैल्यूज़ है sigma for steel is equal to two into sigma C, ये वैल्यू को ए वाले इक्वेशन में पुट कर देता हूँ। तो देखिए सिंपल है, six thousand is equal to sigma for steel आपका क्या है two into sigma C into, देखिए सिग्मा फॉर स्टील क्या है टू इंटू सिग्मा सी, ये वाला वैल्यू वैसे का वैसा seven zero six point eight five plus sigma C into seven zero six point, ठीक है यहाँ पे लिखता हूँ टू, देखिए सिग्मा फॉर स्टील के बदले क्या लिखता हूँ two into sigma C into seven zero six point eight five plus sigma C into seven zero six point eight five. तो यहाँ पे ध्यान से देखिए, यहाँ पे सिग्मा सी है, यहाँ पे सिग्मा सी है, तो यहाँ पे मैं सिग्मा सी का वैल्यू फाइंड आउट कर सकता हूँ। Six thousand is equal to six thousand is equal to, देखिए two into two into seven zero six point eight five, two into seven zero six point eight five, two into seven zero six point eight five plus two into seven zero six point eight five plus then क्या है seven zero six point eight five. तो आपका वैल्यू आ रहा है two one two zero Two one two zero point fifty five sigma C आपका वैसे का वैसा। देखिए यहाँ पे ध्यान से देखिए, सिंपल मैथमेटिकल कैलकुलेशन है। यहाँ से यहाँ तक आपका वैल्यू कैलकुलेट करना है, तो यहाँ, यहाँ पे भी सिग्मा सी है, यहाँ पे भी सिग्मा सी है, तो इसे मैं कॉमन रख दिया। Two into seven zero six point eight five plus seven zero six point eight five, तो ये वैल्यू आपका आ रहा है वो सिग्मा सी आपका कॉमन। तो सिग्मा सी का आपका आंसर है, सिग्मा सी का मैं आंसर कैलकुलेट करता हूँ। देखिए सिक्स थाउजेंड, ये सिंपली क्या होगा आपका, ये डिवाइड में आएगा, तो यहाँ पे लिख देता हूँ sigma C is equal to six thousand divide by two one two zero point double five. यहाँ पे अगर इसे मल्टीप्लाई करता हूँ तो आपका सेम इक्वेशन मिल रहा है। तो सिग्मा सी का आपका आंसर आएगा six thousand divide by two one two zero, two one two zero point fifty five, तो आपका सिग्मा सी का वैल्यू आ रहा है two point eight three. Sigma C का वैल्यू आ रहा है two point eight three newton पर एम एम स्क्वायर। हो गया आपका सिग्मा सी का आंसर। देन ये हो गया आपका सिग्मा सी का आंसर। देन देखिए यहाँ पे हमारा इक्वेशन बना था sigma for steel is equal to two into sigma C. देखिए sigma for steel is equal to into sigma C, तो sigma for steel is equal to two into sigma C का वैल्यू टू पॉइंट एट थ्री, तो सिग्मा फॉर स्टील आपका आंसर आएगा two into two point eight three five point double six, five point double six newton पर M M square, five point double six newton पर एम एम स्क्वायर। तो हो गया आपका sigma for steel and sigma for copper. देखिए यहाँ पे आपको सिग्मा फॉर स्टील मिल गया, सिग्मा फॉर कॉपर मिल गया, तो हम लोग इजीली फाइंड आउट कर सकते हैं तो स्टील ने कितना लोड कैरी किया और कॉपर रॉड ने कितना लोड कैरी किया। तो यहाँ पे देखिए हमारा फार्मूला क्या था, P is equal to total load share by, बराबर total load is equal to load share by steel rod plus load share by copper rod. तो इसे आप नोट डाउन कर लीजिए। देन यहाँ पे मैं इसे कैलकुलेट करता हूँ, तो इसे मैं इरेज कर देता हूँ, एकदम सिंपल है।
ध्यान से देखिए, देखिए हमारा क्या था, P is equal to load share by steel rod plus load share by copper rod. तो हमें किसका फाइंड आउट करना है कि स्टील रॉड ने कितना किया। तो देखिए स्टील रॉड यहाँ पे लिखता हूँ, load shared by steel rod मतलब क्या, पीएस। देखिए पीएस, पीएस का फॉर्मूला क्या आपका, sigma S into S, sigma S into S. तो देखिए सिग्मा एस का वैल्यू कितना आया है, five point double six. Area of steel आपका कितना आया था, seven zero six point eight five. तो load share by steel rod five point double six into seven zero six point eight five आपका आ रहा है four thousand, four thousand point seven seven one newton. हो गया आपका load share by steel rod. Similar way हम लोग फाइंड आउट करेंगे load share by, shared by copper rod. Copper rod ने कितना किया, तो देखिए load share by copper rod मतलब पीसी। तो पीसी का आपका फॉर्मूला क्या आएगा, देखिए फॉर्मूला क्या है, sigma C into A C, sigma C into A C. तो देखिए यहाँ पे कैलकुलेट करता हूँ, P C is equal to, sigma C का वैल्यू कितना आया है, सिग्मा सी का वैल्यू two point eight three into, area कितना है seven zero six point eight five. तो पीसी, पीसी का वैल्यू कैलकुलेट करता हूँ, two two point eight three into seven zero six point eight five आपका आ रहा है two thousand point three eight newton. तो आपका load share by copper rod कितना आया two thousand point three eight newton और load share by steel rod four thousand point seven seven newton. ये आपके आगे आंसर। तो देखिए यहाँ पे आप आंसर को क्रॉस चेक कर सकते हो। टोटल लोड शेयर बाय कितना था सिक्स थाउजेंड, तो ये दोनों का एडिशन भी आपका सिक्स थाउजेंड आना चाहिए, तो ऑलमोस्ट सिक्स थाउजेंड है। देखिए load share by steel rod कितना है four thousand point seven seven, then load share by copper rod कितना है two thousand point three eight, तो ऑलमोस्ट सेम है क्योंकि कैलकुलेशन की वजह से थोड़ा आगे पॉइंट आए हैं, तो आपका आंसर परफेक्ट है। ऐसे वाले न्यूमेरिकल आपके एग्जाम में आएंगे। अगर इसमें कुछ भी डाउट रहेगा तो आप मुझे कमेंट में बता सकते हो। तो इसका आंसर आप नोट कर लीजिए।